Hello everyone, welcome to library science notes. अगर आप चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि Library Science Notes पे बी लिब और एम लिब के स्टूडेंट्स को अपना सारा स्टडी कंटेंट की जो रिक्वायरमेंट होती है वो मिल जाती है। और साथ ही अगर आप कहीं पर काम कर रहे हैं, आप जॉब में हैं, तो आपको रूटीन वर्क कैसे करना है, डेली लाइफ में एक लाइब्रेरियन को क्या काम करना होता है, कैसे करना होता है, उसके ऊपर एक प्रैक्टिकल प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उसको आप ज़रूर एक बार एक्सप्लोर करें कि उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपके लिए काम की हो सकती हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप प्लेलिस्ट को आगे के लिए सेव भी कर सकते हैं, क्योंकि I am sure अगर आप ये कोर्स कर रहे हैं तो जॉब के पर्सपेक्टिव से ही कर रहे होंगे। आज का जो टॉपिक है ये लाइब्रेरी कोर्स के बारे में है। लाइब्रेरी कोर्स आप सभी जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो आपको आज पता चल जाएगा कि ये Distance Mode में भी होता है और Regular Mode में भी होता है। अब वो आपकी चॉइस है, आप किस तरीके से करना चाहते हैं। बच्चे, बहुत सारे बच्चे रेगुलर में करते हैं, बहुत सारे जो हैं वो Distance Mode में भी करते हैं, जिसमें ignou बहुत अच्छा ऑप्शन माना जाता है। तो दोनों में से कौन सा वाला मोड अच्छा होता है, इस वीडियो को देखने के बाद में एक तो आपके ये जो डाउट है ये क्लियर हो जाएगा कि दोनों में से कौन सा मोड बेटर है। दूसरा, फ़ीस के बारे में आपकी अगर कोई क्वेरी है तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। तीसरा, किन लोगों को Distance Mode में ये एजुकेशन लेनी चाहिए, इस तरीके के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबका आपको सोल्यूशन मिलेगा, आपको खुद को क्लैरिटी मिलेगी और साथ ही आप दूसरों को भी गाइड कर पाएंगे कि कोर्स को किस मोड में प्रेफर करना चाहिए। थंबनेल में आपने देखा होगा लिखा हुआ है कि लाइब्रेरी कोर्स जो है वो ignou से करें या नहीं। ये मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका यही सेम क्वेश्चन होता है, क्योंकि उनको एक्चुअली में रीज़न नहीं पता कि कन्फ्यूजन कहाँ से क्रिएट हो रहा है। आपके साथ भी कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्होंने ignou से कोर्स किया होगा और आपको ये कहा होगा कि यार ignou से मत करना, बहुत प्रॉब्लम होती है। अब वो प्रॉब्लम क्या होती है मैं आपको वही बताने के लिए आई हूँ। बहुत सारे आपके साथ में मैं प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस शेयर करूँगी बच्चों के जिन्होंने ignou से कोर्स किया है। देखिए, ignou बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन किन के लिए अच्छा है? उन लोगों के लिए जो लोग प्रॉपर स्टूडेंट बन के पढ़ाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप रेगुलर किसी संस्था को छः आठ घंटे दे सकते हैं, वहाँ जा कर के पढ़ाई कर सकते हैं, तब तो ठीक है। आप कहीं जॉब कर रहे हैं, आपकी परिस्थिति ऐसी है कि आप रेगुलरली जा कर के पढ़ाई नहीं कर सकते हैं, तो उस कंडीशन में जो Distance Mode की लर्निंग है उसको चुना जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कोर्स के बारे में। Library Science Course क्या है? देखिए, आप पहले ग्रेजुएशन करेंगे किसी ना किसी फील्ड से, आप बीए, बीकॉम, बीएससी किसी भी फील्ड में ग्रेजुएट हो सकते हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हो सकते हैं, उसके बाद में भी आप ये कोर्स कर सकते हैं क्योंकि ये एक प्रोफेशनल कोर्स में काउंट होता है। तो आपने ग्रेजुएशन कर ली, उसके बाद में आप पहले बी लिब करते हैं और उसके बाद फिर आप एम लिब कर सकते हैं, डायरेक्टली एम लिब नहीं कर सकते। तो ये जो कोर्स है ये Regular Mode में चलता है। बहुत सारे प्राइवेट संस्थाएं भी इसको चलाती हैं, बहुत सारे गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में भी, कॉलेजेस में भी एफिलिएशन के थ्रू ये कोर्स रन करता है।
और उसके अलावा Distance Mode में अगर देखा जाए तो ignou जो है वो सबसे बेहतर ऑप्शन है अगर आप बीलिब एमलिब करना चाहते हैं, क्योंकि इनके जो संस्थाएँ इस तरीके से बनी हैं, इनका स्ट्रक्चर ऐसा है कि जहाँ से आपको स्टडी कंटेंट भी प्रोवाइड किया जाएगा, आपको ट्रेनिंग वगैरह के लिए लेटर्स भी मिलेंगे और किस तरीके से कोर्स को आगे परस्यू करना है हर एक चीज़ प्रॉपर बताई जाती है। सबसे पहले बात करते हैं Regular Mode से। देखिए, Regular Mode में अगर आप कोर्स करते हैं तो आपको ज़्यादा बेहतर नॉलेज मिलती है। आप अपना प्रॉपर अगर डेली का छः घंटा किसी एक संस्था में बिता रहे हैं तो आप बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट एक ही दिन में पढ़ेंगे, साथ में फैकल्टी के साथ में आपका इंटरेक्शन होगा तो बहुत सारे एक्सपीरियंसेस आपको पता चलेंगे। प्रैक्टिकल फील्ड में जाने के बाद में कैसे काम करना होता है, जो सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे उसमें कौन से सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनको आपको एक्चुअली अपने प्रैक्टिकल लाइफ में यूज़ करना होता है वो बताया जाएगा। क्योंकि Library Science Course जो है ये पहले ही एक नया कोर्स है। नया इसलिए क्योंकि आपने ग्रेजुएशन में जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उसमें से कुछ भी यहाँ पे आपको सिमिलर नहीं मिलेगा। और बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये कन्फ्यूजन रहता है कि देखिए जैसे हमने बी ए बी कॉम किया था वहाँ पे सब्जेक्ट की चॉइसेस थी, तो वैसे ही हम यहाँ पे भी अपनी मर्जी के सब्जेक्ट ले लेंगे, ऐसा नहीं होता है। लाइब्रेरी का जो कोर्स है इसका फिक्स्ड पैटर्न है, इसमें जितने सब्जेक्ट्स हैं वो सारे कंपलसरी होते हैं और इसमें वो सारे के सारे पढ़ने भी होते हैं और हर एक सब्जेक्ट जो है वो थ्योरेटिकल नहीं होता। इसका जो प्रैक्टिकल है वो बहुत डिफरेंट है। प्रैक्टिकल का मतलब पर्टिकुलर मैथमेटिक्स नहीं होता है, उस तरीके की कैलकुलेशंस नहीं होती हैं, लेकिन बहुत टिपिकल है जो आपको प्रॉपर एक क्लासरूम में बैठ करके चीज़ें सीखनी पड़ेंगी तभी आपको समझ में आएंगी। अब अगर ignou की बात करें तो ignou नो डाउट बहुत अच्छा ऑप्शन है, लोग अच्छी जगह पे पहुंचते हैं कोर्स करने के बाद में, लेकिन वो बच्चे पहुंचेंगे जो सेल्फ डायरेक्टेड होंगे, सेल्फ मोटिवेटेड होंगे, जो मेहनत करेंगे खुद से, क्योंकि ये सेल्फ लर्निंग के ऊपर फोकस करता है कि आपको खुद ही आपको कंटेंट दे दिया गया है, अब आप उसको पढ़ें, आप समझें, वो आपकी जिम्मेदारी है। और कहीं-कहीं पे ऐसा होता है कि जो ignou के सेंटर्स होते हैं वहाँ पे कुछ वीकेंड पे क्लासेस भी लगाई जाती हैं, तो इसके जो सब्जेक्ट्स होते हैं, देखिए पहले ही आपने ये विषय पढ़े नहीं हैं, ये बिल्कुल डिफरेंट है। तो लाइब्रेरी का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अलग है उससे जो आपने लाइब्रेरीज एक्चुअली में देखी हैं। आप अगर ये सोचें कि महीने की चार क्लासेस अटेंड करके और हो जाएगा तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए होती है, बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो समझना पड़ता है। तो वहाँ पे जो बच्चे हैं वो बहुत परेशान होते हैं क्योंकि उनका एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पाता है, उनको समय बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो अगर आप ignou से करने के लिए जा रहे हैं तो विषय पहले ही नया है, अब वहाँ पे आपको क्लासेस नहीं मिलेंगी तो आपकी अंडरस्टैंडिंग कैसे डेवलप होगी। हर एक बच्चा अपने लेवल पे उतनी मेहनत नहीं कर पाता कि कंटेंट भी ढूंढ ले, पढ़ाई भी कर ले, समझ भी ले। तो ज़्यादातर बच्चों को जो प्रैक्टिकल पोर्शन होता है, प्रैक्टिकल क्लासेस होती हैं, उसमें दिक्कत होती है। जब आपको क्वेश्चन बनाना पड़ता है तो आपसे बनते नहीं हैं।
अब ignou से बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनका ये भी कहना है कि भाई ignou जो है वो अपनी तरफ से खुद ही एक्स्ट्रा टाइम आपको देता है कि अगर एक साल का कोर्स है तो आप दो साल में कंप्लीट कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं, हो सकता है आपके पास समय की कभी कोई कमी हो, आप ना कर पा रहे हों, तो भाई टिपिकल तो है ना। अब वो खुद ही अपनी तरफ से एक्स्ट्रा टाइम दे रहे हैं तो आप खुद समझिए कि भाई प्रॉब्लम तो आपको होगी ही होगी। बहुत से बच्चे ऐसे मिले हैं मुझे जो ये खुद कहते हैं कि भाई हमें बहुत टाइम हो गया लेकिन अभी भी हमारा क्या एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पा रहा है, हमारी जो रिपोर्ट है वो सबमिट नहीं हो पा रही है। क्योंकि उसमें जब आप एमलिब में जाते हैं तो आपको सिनॉप्सिस बनानी होती है, आपको डिजिटेशन वर्क करना होता है। जब आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग ही नहीं बनी है सब्जेक्ट की तो आप ये चीज़ें कैसे कर पाएंगे? बनाते रहिए रिपोर्ट, फाइनल ही नहीं होगी। अब दूसरी तरफ अगर आप रेगुलर में ये कोर्स कर रहे हैं तो वहाँ पे टीचर्स आपके साथ साथ काम करते हैं, आपको एक टीचर असाइन होगा जिसके अंडर आपको डिजिटेशन करनी होती है, तो वो आपको स्टार्टिंग से एंड तक हर एक चीज़ बताता है प्रॉपर फ्रेमवर्क में कि क्या काम कैसे होना है। तो जो बच्चे फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, जो ये कहते हैं कि भाई ignou में कम लग रहा है, Regular Mode में ज़्यादा लग रहा है, तो मैं उनको ये बता दूं कि देखिए अगर आप दस हज़ार रुपये ignou में दे सकते हैं तो आप बीस हज़ार रुपये Practical Mode में भी दे सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, अरेंज कर सकते हैं आप अपने लिए। और Regular Mode में जो चीज़ें आप सीखेंगे वो Distance Mode में कभी नहीं सीख पाएंगे, उसमें समय भी ज़्यादा लगेगा। कुछ बच्चों का ये भी डाउट रहता है कि अगर हम बीलिब का कोर्स करते हैं, यानी बैचलर ऑफ Library Science या मास्टर ऑफ Library Science का कोर्स ignou से करें तो क्या वो वैलिड होता है? बिल्कुल वैलिड होता है। किसी भी एग्ज़ाम में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप इसको इस सर्टिफिकेट को यूज़ करके जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रेगुलर और Distance Mode के सर्टिफिकेट की इक्वल वैल्यू होती है, उसमें कोई डाउट नहीं है। फ़ीस जो है वो रेगुलर में थोड़ी सी ज़्यादा होती है, ignou में कम होती है। ignou आपको स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड कराता है। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स बताऊंगी। जिन स्टूडेंट्स से मेरी जो बात हुई, जिन्होंने ignou से कोर्स किया है, उसमें बहुत से बच्चे ऐसे हैं, ज़्यादातर ऐसे हैं जिनका जो नॉलेज है वो बहुत कम है, उनको अपने सब्जेक्ट को लेकर क्लैरिटी ही नहीं है, उनको बेसिक्स भी नहीं पता है। ट्रेनिंग के लिए जब बच्चे लाइब्रेरी में आते हैं, ignou जो है अपनी तरफ से लेटर तो जारी कर देता है कि ठीक है आप ट्रेनिंग कर लीजिए, बट प्रैक्टिकल में क्या होता है, वो बच्चे लेटर ले करके और संस्था में यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं कि मुझे ट्रेनिंग करवा दीजिए, ट्रेनिंग करवा दीजिए। और उसके बाद में ट्रेनिंग करवाने के लिए भी प्रॉब्लम यह है कि उनको कुछ भी नहीं आता है। अगर आपको नॉलेज है, आप सीख करके आए हैं, पढ़ करके आए हैं, तो आपको समझाना आसान है, लेकिन वो बच्चा जिसको ये नहीं मालूम कि क्लासिफिकेशन क्या होता है, आप उसको नंबर बनाना कैसे सिखा सकते हैं एक महीने की ट्रेनिंग में? ज़्यादातर बच्चे ये सोचते हैं कि भाई एक महीने की ही तो ट्रेनिंग करनी है, बस किसी तरीके से सर्टिफिकेट मिल जाए। तो देखिए एक महीने की सर्टिफिकेट की कोई वैल्यू नहीं होती, उसके आधार पे आप कहीं जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ट्रेनिंग जो है वो कम से कम छः महीने से एक साल तक की होनी चाहिए, तभी जाके उस सर्टिफिकेट की कोई वैल्यू होगी।
तभी आप कुछ सीख भी पाएंगे। एक महीने में ना संस्था आपको कुछ सिखा पाएगी, ना आप खुद सीख पाएंगे। तो अगर आप ट्रेनिंग कर रहे हैं तो अच्छे से कीजिए और किसी एक ही संस्था में कम से कम छः महीना एक साल दे करके प्रॉपर रूटीन में आ जाइए, चीज़ें सीख लीजिए, तब कहीं आगे बढ़िए, तब तो जाके उसकी वैल्यू होगी। जो बच्चे डिजिटेशन बनाने के लिए आते हैं उनको ये नहीं मालूम होता कि डिजिटेशन होता क्या है, और फिर अगर उनके ऊपर ये छोड़ दिया जाए कि आप खुद से काम करके लेकर के आइए तो वो क्या काम करेंगे। वहाँ पे उनको स्टेप बाय स्टेप गाइड करना पड़ता है कि आपको टॉपिक कैसे सिलेक्ट करना है, लिटरेचर रिव्यू क्या होता है, कैसे करना है, लिखना किस तरीके से है, क्या फॉर्मेट बनाना है, हर एक चीज़ प्रॉपर उनको बतानी पड़ती है। और बच्चों को खुद भी परेशानी होती है समझने के लिए, क्योंकि बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं सीखना। बट हाँ, अगर आप कहीं पे लगातार रह करके काम करते हैं तो आप सीख जाते हैं चीज़ें, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा आपको अपने ऊपर मेहनत और ज़्यादा करनी पड़ती है। तो ये दोनों सिनेरियो हैं। अब इसके अलावा एक सिचुएशन ऐसी भी होती है जहाँ पे कुछ बच्चे बी लिब को Regular Mode में करते हैं और फिर एम लिब में वो ignou में ज्वाइन कर लेते हैं। और दूसरी तरफ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि बी लिब ignou से किए होते हैं और फिर वो एम लिब को Regular Mode में करना चाहते हैं। तो उसमें क्या केस होता है, देखिए पहला केस ये है कि आपने बी लिब जो है वो Regular Mode में किया और फिर आपकी कुछ फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी हो गई कि आपको एम लिब से कोर्स करना पड़ा, या आपने ये सोचा कि मैं बी लिब के बाद जॉब करने के लिए एलिजिबल हो गया हूँ तो मैं अब जॉब करूँ और साथ में मैं ignou से अपना एम लिब कंटिन्यू कर लूँ। ज़्यादातर बच्चे ऐसा ही सोच करके छोड़ते हैं और फिर बाद में वो इतने परेशान हो जाते हैं कि उनका कोर्स जो है वो कंप्लीट होना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक तो आपका एम लिब जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसमें आपको रिपोर्ट तैयार करनी है, सिनॉप्सिस तैयार करनी है, आपको डिजिटेशन वर्क करना है, ठीक है, इतनी सारी चीज़ें हैं जो नई हैं आपके लिए। डिजिटेशन क्या है, बेसिकली रिसर्च वर्क ही तो है, तो वो आपको करना है जो थोड़ा टिपिकल है, और साथ में आपने जॉब पकड़ ली है तो अब आपके पास समय नहीं है, आप बार बार रिपोर्ट बनाते हैं, वो अप्रूव नहीं हो पाती है, फिर आप और परेशान होते हैं। कुछ बच्चे किसी किसी तरीके से करके कंप्लीट करते हैं और कुछ जो है वो ड्रॉप कर देते हैं। फिर आप वापस आते हैं कि नहीं अब हमें फिर से Regular Mode में करना है। दूसरा सिनेरियो ये होता है कि कुछ बच्चों ने बी लिब को ignou से किया और फिर वो एम लिब में Regular Mode में आए, तो उनके केस में जो चीज़ें मैंने देखी हैं कि वो आते हैं, एडमिशन लेते हैं और मैक्सिमम एक वीक वो क्लास अटेंड करेंगे और उसके बाद में वो अचानक गायब, क्योंकि उनको कुछ समझ ही नहीं आता है, उनका जो बेसिक है वो क्लियर हुआ ही नहीं है, तो उनको टर्म्स समझ में नहीं आती हैं कि क्लास में बताया क्या जा रहा है, और फिर उनको चीज़ें और टफ लगने लग जाती हैं, तो वो ये सोचते हैं कि भाई हमसे तो नहीं हो पाएगा। और दूसरा, क्लास में बैठने की आपकी आदत ही बिल्कुल है नहीं, ख़त्म हो गई है। कहाँ तो आप घर में बैठे हुए थे या आप जॉब में थे और अब आप अचानक क्लास में बैठे हैं और चार घंटे का लेक्चर ले रहे हैं, तो बहुत सारे बच्चे ड्रॉप कर देते हैं। तो ये दोनों ही सिचुएशंस ठीक नहीं है। आप एक ही मोड में कंप्लीट करें वो अच्छा ऑप्शन है, और अगर आपने Regular Mode चूज़ किया है तो वो भी अच्छा ऑप्शन है। दोनों ही चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन रेगुलर किसके लिए अच्छा है और Distance Mode किसके लिए अच्छा है वो मैंने आपको बता दिया। फाइनल जजमेंट जो है वो आपका होना चाहिए कि आपके लिए क्या चीज़ बेस्ट सूट करती है। लेकिन देखिए, मेहनत तो दोनों ही तरफ करनी है। ये नहीं होना चाहिए कि मैं ignou से सिर्फ इसलिए करूँ ताकि मुझे सर्टिफिकेट मिल जाए, नहीं। ignou हर एक चीज़ प्रोवाइड कराता है, हर एक चीज़ प्रोवाइड कराता है, बस वो आपको हाथ पकड़ के टीचर की तरह लिखना नहीं सिखाता है। तो वहाँ पे आपको सेल्फ लर्निंग में ध्यान देना होता है, खुद से सारे की सारी चीज़ें क्लियर करनी होती हैं। तो इसके साथ आज का टॉपिक कंप्लीट हुआ कि Regular Mode से करने का क्या बेनिफिट है, Distance Mode से करने का क्या बेनिफिट है। I hope मैंने आपके ज़्यादातर क्वेरीज जो हैं वो सॉल्व कर दी होंगी। अगर फर्दर कोई क्वेरी रह गई है, कुछ क्वेश्चंस और रह गए हैं, तो आप उसको कमेंट में पोस्ट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.